इस current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 27 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें और कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही फ्रेंड्स, पेमेंट करने के बाद यदि आपको कोई समस्या आती है या फिर आपको एक्सेस नहीं मिल पा रहा है मटेरियल का, तो आप हमें मेल किया कीजिए। उससे क्या होता है कि जल्दी आपकी समस्या हम जो है सॉल्व कर पाते हैं। मेल मैं आपको बता देता हूँ, current affairs funda at the rate Gmail dot com. फिर से मैं दोहराऊँगा, current affairs funda at the rate Gmail dot com. तो इस पर आप जो भी आपकी समस्या है वो आप हमको सेंड कर दिया करें। देखिए, कई एस्पिरेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं जिन्होंने हमारी ये मेंबरशिप ली हुई है, जिन्होंने हमारा पीडीएफ कोर्स लिया हुआ है। बिल्कुल सही उनका चल रहा है, उन्हें कोई समस्या नहीं है, सभी मटेरियल उनके पास उपलब्ध है। शुरू शुरू में हो सकता है कोई आपके साथ दिक्कत हो, जैसे आपने आज पेमेंट की तो हो सकता है कि एक दो दिन के लिए आपको समस्या कुछ आ सकती है, सबके साथ ऐसा नहीं होता है। अगर कोई आए समस्या तो आप हमें मेल ज़रूर कीजिएगा, वो तुरंत हम रिजॉल्व कर देते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। कौन सी फर्म सेना को गोला बारूद की आपूर्ति करने वाली पहली निजी क्षेत्र की इकाई बन गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So Economic Explosives Limited has become the first private sector entity to supply ammunition to the army. तो देखिए, पहली बार ऐसा हुआ है इंडियन डिफेंस इकोसिस्टम में कि इंडियन आर्मी ने किसी प्राइवेट फर्म से गोला बारूद यानी कि एम्यूनिशन जो होता है ये प्राप्त किया है। तो ये नागपुर में स्थित इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड ये एक कंपनी है, तो इससे प्राप्त किया गया है। तो इसने ग्रेनेड्स दिए हैं भारतीय सेना को और इससे पहले जो ब्रिटिश एरा के जो ग्रेनेड हैं, ये विंटेज ग्रेनेड नंबर 36, इनको यूज़ किया कर, कर रही है इंडियन आर्मी, तो इनको अब ये रिप्लेस करेंगे। गूगल ने भारत में बच्चों की सुरक्षा के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, be internet cool, be internet safe, be internet secure या फिर बी इंटरनेट ऑसम। सही आंसर होगा option D. So be internet awesome program has been launched by Google for kids safety in India. और ये जो प्रोग्राम है गूगल का बी इंटरनेट ऑसम, ये इसने एक इंडियन कॉमिक बुक पब्लिशर है अमर चित्र कथा, इसके साथ मिलकर लॉन्च किया है। तो इसमें कई तरह के इंटरनेट सेफ्टी लेसन्स प्रोवाइड कराएगा गूगल 8 इंडियन लैंग्वेजेस में।
निम्नलिखित में से कौन बाजार पूंजीकरण में यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन में 100 अरब डॉलर को पार करने वाली चौथी भारतीय कंपनी बन गई है? ऑप्शंस आपके सामने है S C L, T C S, Wipro या फिर इन्फोसिस। सही आंसर होगा option D. So Infosys has become the fourth Indian company to cross 100 billion US dollar in market capitalisation. तो यहाँ पर 100 मिलियन की मार्केट कैपिटलाइजेशन हो गई है इन्फोसिस की और ये कारनामा करने वाला ये फोर्थ इंडियन कंपनी बन गई है। इससे पहले Reliance Industries, Tata Consultancy Services और HDFC bank इस लिस्ट में शामिल हैं। भारत में स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय ने समृद्ध कार्यक्रम शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ पर रहेगा option D. So Ministry of Electronics and Information Technology launched Samriddh programme to boost startup ecosystem in India. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, स्टार्टअप्स इकोसिस्टम को बूस्ट करने के लिए Ministry of Electronics and Information and Technology, इस मिनिस्ट्री ने समृद्ध नाम का एक प्रो, प्रोग्राम लॉन्च किया है या एक्सीलेटर लॉन्च किया है। इसकी फुल फॉर्म जान लीजिए, startup accelerators of MEITY, यानी कि ये जो मिनिस्ट्री है इसका नाम, for product innovation development and growth. यहाँ पर आर को जो है ये प्रोडक्ट है ना, तो इसका मतलब आर है, ठीक है। तो समृद्ध, ये इसकी फुल फॉर्म आप याद रखिएगा। पूछ लिया जाता है कि किस इनिशियल का नाम का मतलब क्या है, ए का मतलब यहाँ पर किससे है, तो एक्सीलेटर से है। देखिए फ्रेंड्स, ये एक स्टार्टअप्स के लिए प्रोग्राम है। मैंने आपको कई बार बताया कि एक्सीलेटर्स क्या होते हैं और इंक्यूबेटर्स क्या होते हैं। इंक्यूबेटर्स और एक्सीलेटर, इन दोनों को आप एक दूसरे के बदले यूज़ कर सकते हैं, टर्म्स को ज़्यादा अंतर नहीं होता है। बस इंक्यूबेटर का ये रहता है, मान लीजिए आप चाहते हैं कोई इन्वेंशन आप करना चाहते हैं या फिर किसी प्रोडक्ट को आप लॉन्च करना चाहते हैं, तो शुरुआत में आप उस प्रोडक्ट को बनाते हैं, तब आपको जो सपोर्ट मिलता है वो इंक्यूबेटर देता है। इंक्यूबेटर एक तरह की कंपनी हो सकती है, इसी तरह से एक्सीलेटर भी एक तरह की कंपनी हो सकती है। ये आपको सपोर्ट देते हैं, आपको फंड भी मैनेज फंड प्रोवाइड कराते हैं, मैनेजमेंट देते हैं, कोई लीगल सर्विसेज देते हैं। तो शुरुआती स्टेज पर यदि आप कुछ बना रहे हैं तो आपको सहायता देगा इंक्यूबेटर। एक्सीलेटर क्या होता है, आपकी कोई फर्म सेटअप हो गई है, अब उसको ग्रो कराना है, उसमें जो है उसका मार्केट अच्छा करवाना है, मार्केट मार्केटिंग करानी है, आप उसका मैनेजमेंट अच्छा कराना है, तो ये सभी फिर एक्सेलेटर्स करता है। तो दोनों एक दूसरे के विपरीत विपरीत नहीं कहूँगा, एक दूसरे के बदले में आप यूज़ कर सकते हैं इंक्यूबेटर और एक्सीलेटर। आई होप आप समझ गए होंगे। आपने कोई प्रोडक्ट बनाया, अब उसके लिए मार्केटिंग भी चाहिए, लीगल सर्विसेज चाहिए, मैनेजमेंट चाहिए, तो वो सभी प्रोवाइड कराते हैं इंक्यूबेटर और एक्सीलेटर। तो देखिए इसमें लिखा है कि ये जो समृद्ध प्रोग्राम है ये 300 स्टार्टअप्स इन सभी को एक्सीलरेटिंग करने का कार्य करेगा, यानी इनको ग्रो करने का काम करेगा ताकि अच्छा मार्केट मिल पाए, ठीक है। तो इसका काम करेगा। और ये कब तक प्रोग्राम रहेगा, अगले तीन साल तक इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो ये मिनिस्ट्री है, Ministry of Electronics and Information and Technology, तो इसमें जो यूनियन मिनिस्टर है ये है अश्विनी वैष्णव।
लोन टैप ने किस बैंक के सहयोग से पहला लिमिटलेस यानी असीमित प्रीपेड कार्ड लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So Loan Tap launched the first limitless prepaid cards in association with State Bank of Mauritius. SBM bank आप जिसको बोलते हैं। तो देखिए लोन टैप, लोन टैप क्या है? एक डिजिटल लेंडर है। ये डिजिटली जो है किसी को पैसा चाहिए तो उसको मनी प्रोवाइड कराता है। तो इसने लिमिटलेस प्रीपेड कार्ड लॉन्च किया है किसके साथ मिलकर? एसबीएम बैंक यानी स्टेट बैंक ऑफ मॉरिशस और रूपे नेटवर्क के साथ मिलकर। तो इसमें क्या है, यदि आपको लोन चाहिए, आपके बैंक में बिल्कुल बैलेंस नहीं है, तो आप लोन ले सकते हैं और उसको फिर बाद में ईएमआई के तौर पर भी आप लौटा सकते हैं। और जो इंटरेस्ट लेगा वो केवल आपकी जो आपने प्रिंसिपल अमाउंट जो थी उस पर ही केवल इंटरेस्ट लगेगा। साथ ही आपको जानना चाहिए, अगर हम एसबीएम बैंक इंडिया की बात करें, जो इंडिया में इसका जो नेटवर्क है, तो यहाँ पर इसके MD and CEO Siddharth Rath हैं इंडिया में, और है, यहाँ पर जो इसका ऑफिस है, हेडक्वार्टर्स आप कह सकते हैं, मुंबई में है SBM bank India. RBI ने भगत अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर 15 लाख का आर्थिक जुर्माना लगाया है। यह बैंक किस राज्य में स्थित है, ये आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. The Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of 15 lakh on Bhagat Urban Cooperative Bank. The bank is located in which state? Answer is Himachal Pradesh. The bank यानी कि इसको डिफाइन कर रहा है, ये जो द लगा है ना, इसका मतलब है कि इससे पहले किसी बैंक की चर्चा हो चुकी है, उसके बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है। देखिए जब भी आप न्यूज़ पढ़ें तो उसके साथ साथ आप इंग्लिश को भी सीखने की कोशिश किया कीजिए। दोनों काम अगर आप एक साथ करेंगे तो आप देखिए कितना इम्प्रूव आप खुद को करते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पर मैं ए लगा देता अ बैंक तो वो कुछ अर्थ ना बैठता। द द का यूज़ कब होता है? जब आप किसी प्रीवियस चीज़ को डिफाइन करना चाहते हैं, उसके बारे में पहले चर्चा कर चुके हैं, उसके बदले में आप बताएं द बैंक. अब यहाँ पर मेरे को ये दोबारा से बैंक लिखने की जरूरत नहीं पड़ी कि मैं फिर से लिखूँ कि Bhagat Urban Cooperative Bank is based in which state, तो द लगा दिया ना, इसका मतलब है कि पहले जो डिफाइन हो चुका है उसके बारे में ही ये द बता रहा है। तो जब भी आप न्यूज़पेपर पढ़ें तो उसमें आप इंग्लिश और न्यूज़ जो Current Affairs हैं उनको एक साथ ही समझें। खैर आगे बढ़ते हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 15 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है भगत अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर। ये कहाँ है? सोलन डिस्ट्रिक्ट जो हिमाचल प्रदेश में है, यहाँ पर ये स्थित है। किस लघु वित्त बैंक ने कैरल फर्टाडो को ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी यानी ओएसडी के रूप में नियुक्त किया है? AU Small Finance Bank, Jana Small Finance Bank, Ujjivan Small Finance Bank या फिर उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक। सही आंसर आपके लिए रहेगा option C. So Ujjivan Small Finance Bank has appointed Carol Furtado as the officer on special duty.
तो special on officer on special duty यानी कि इंटरिम चीफ बनाया गया है। क्यों? क्योंकि जो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं नितिन चुग, इन्होंने हाल ही में रिज़ाइन कर दिया है। तो अब किसी को तो मैनेजमेंट देखना है, किसी को तो ये जिम्मेदारी निभानी है, तो इसलिए अब कैरोल फर्टाडो इनको ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी यानी स्पेशल ड्यूटी पर इनको नियुक्त किया गया है। अब आरबीआई के पास इनका नाम भेजा जाएगा, तो अगर आरबीआई हाँ जो है अप्रूव कर देता है तब इनको इंटरिम इंटरिम चीफ बना दिया जाएगा। साथ ही आपको जानना चाहिए उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसका हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। इसकी tagline build a better world ये है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में संदीप बख्शी की फिर से नियुक्ति को मंजूरी दे दी? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option C. The Reserve Bank of India as has approved the reappointment of Sandeep Bakshi as the MD and CEO of ICICI Bank. तो आप सभी जानते हैं आईसीआईसीआई बैंक के MD and CEO Sandeep Bakshi, तो अब इनको दो साल का और जो है कार्यकाल के लिए रीअपॉइंट किया गया है। तो अब ये तीन अक्टूबर 2023 तक इस पद पर बने रहेंगे। तो ये भी आपके लिए जानना चाहिए कब तक, तो तीन अक्टूबर 2023, दो साल के लिए। तो इस बार इस इस महीने इस साल 2021 के अक्टूबर से इनका ये कार्यकाल शुरू होगा और 2023 तक चलेगा। साथ ही आप जानते हैं कि आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और इसकी टैगलाइन है हम हैं ना ख्याल आपका। और अगर हम बात करें आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े जो हमने लेटेस्ट Current Affairs पढ़े हैं, तो उनमें हमने पढ़ा है कि एक इसका ये डिजिटल वॉलेट है पॉकेट्स, तो इसके साथ इसने अपनी यूपीआई आईडी फैसिलिटी को लिंक कर दिया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने आईसीआईसीआई स्टैक फॉर कॉर्पोरेट्स इस तरह का एक बैंकिंग सॉल्यूशन लॉन्च किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने सैल्यूट डॉक्टर्स इस तरह का एक कैंपेन लॉन्च किया था या बैंकिंग सॉल्यूशन लॉन्च किया था। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने एचपीसीएल के साथ मिलकर ICICI bank HPCL super saver co branded credit card इसको लॉन्च किया था। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने मर्चेंट स्टैक इस तरह का एक बैंकिंग प्लेटफॉर्म मर्चेंट्स के लिए लॉन्च किया था। तो ये सभी आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की इको रैप रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीडीपी फर्स्ट क्वार्टर किसके फिस्कल ईयर 22 के फर्स्ट क्वार्टर में कितने प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है या बढ़ी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. As per the SBI's Ecowrap report, India's GDP is expected to grow at 18.5% in first quarter of fiscal year 22। तो फिस्कल ईयर 22 मतलब 2021-22। तो देखिए एसबीआई की जो ये रिपोर्ट आती है इको रैप रिसर्च रिपोर्ट है एसबीआई की, तो इसने कहा है कि जो पहला क्वार्टर रहा है फिस्कल ईयर 22 का, यानी कि जो अप्रैल मई जून का जो क्वार्टर रहा है, तो उसमें जो भारत की जीडीपी है 18.5% से ग्रो की है, ऐसा अनुमान इसने लगाया है। साथ ही आपको जानना चाहिए यहाँ पर जो बार्कले है, बार्कले इंडिया, इसने कहा था कि 18.2% रहेगी फर्स्ट क्वार्टर में, और आरबीआई ने प्रोजेक्ट किया था कि 21.4% रहेगी। तो यहाँ पर सबसे कम जो है एसबीआई ने ही कहा है 18.5% रहने की उम्मीद इनको रही है। हाल ही में किस बैंक ने सीडीएसएल में अपनी लगभग 2% हिस्सेदारी 222.71 करोड़ रुपए में बेची है? Yes bank, Axis bank, ICICI bank या फिर एचडीएफसी बैंक। सही आंसर होगा यहाँ पर option D. Recently HDFC bank sold around 2% of its stake in CDSL for rupees 222.71 crore rupees. तो एचडीएफसी बैंक ने यहाँ पर central depository services limited CDSL में 2% स्टेक अपने बेच दी है। आपको जानना चाहिए एचडीएफसी बैंक के सीईओ शशिधर जगदीशन है, एमडी एंड सीईओ, और हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। और इसकी टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड। और बिल्कुल लेटेस्ट हमने एचडीएफसी बैंक से रिलेटेड Current Affairs ये पढ़ा है कि एचडीएफसी बैंक को फाइनेंस एशिया द्वारा बेस्ट बैंक बताया गया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किसे कार्यकारी निदेशक यानी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नियुक्त किया है? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option B. So Ajay Kumar has been appointed by the RBI as executive director. देखिए आरबीआई में कई सारे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होते हैं, लेकिन अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए उनको जो है चुना जाता है। तो ये जो अजय कुमार है इनको एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया है, और ये किस डिपार्टमेंट को देखेंगे? Departments of currency management, foreign exchange and premises department. Future Retail Limited के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D, Sadashiv Naik has been appointed as the chief executive officer of Future Retail Limited. तो देखिए जो ये फ्यूचर रिटेल लिमिटेड है इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाए गए हैं सदाशिव नायक। ये वही फ्यूचर रिटेल लिमिटेड है जो Big Bazaar, FPB, Food Hall, Easy Day, Nilgiris इस तरह के जो रिटेल स्टोर्स हैं इनको ऑपरेट करता है फ्यूचर रिटेल लिमिटेड। कई बार क्वेश्चन बन जाता है फ्रेंड्स कि बिग बाजार को किसके द्वारा ऑपरेट किया जाता है, नाम बताइए, तो ऑप्शन में मिल जाएगा आपको फ्यूचर रिटेल लिमिटेड। तो इस तरह से भी क्वेश्चन बन जाते हैं। एडिडास के स्टे इन प्ले अभियान का प्रचार कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है पीवी सिंधु, रवि दहिया, नीरज चोपड़ा या फिर मीराबाई चानू। सही आंसर यहाँ पर रहेगा option D. So Mirabai Chanu will promote stay in play campaign of Adidas, यानी कि एडिडास ने अपना इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया। इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। या इनका एडिडास का जो ये कैंपेन है स्टे इन प्ले, इसमें अपना फेस इन्होंने बनाया है मीराबाई चानू को। एडिडास आप जानते हैं जर्मनी की एक फुटवियर एंड एसेसरीज कंपनी है। तो देखिए जो ये स्टे इन प्ले कैंपेन है, तो जो स्पोर्ट्स वुमन होती है तो यदि वो अपने मेंस्ट्रुएशन पीरियड से गुजर रही हैं तो तब भी उनको कोई दिक्कत ना हो, इस तरह की इसने किट बनाई है, इस तरह की पहनने की किट बनाई है ताकि वो अपने स्पोर्ट्स को कैरी ऑन कर सकें।
पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी पीएफसी ने जल विद्युत परियोजना के वित्तीय पोषण के लिए किस कंपनी के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option C. Power Finance Corporation Limited has signed a pact with NHPC to finance hydro projects. तो देखिए पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड इसने एनएचपीसी लिमिटेड के साथ एक एमओयू साइन किया है। किस लिए? ताकि जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स हैं, जो एनएचपीसी के जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स हैं जो इसके पास, उसके लिए फंड प्रोवाइड करा सके। साथ ही आपको जानना चाहिए एनएचपीसी का हेडक्वार्टर्स फरीदाबाद हरियाणा में है। फरीदाबाद जो है एनसीआर रीजन में भी आता है और इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं अभय कुमार सिंह। कभी-कभी क्या होता है ना फ्रेंड्स, विकीपीडिया पर जो सीईओ हैं या फिर सीएमडी हैं ये अपडेटेड नहीं रहते हैं। तो कभी भी आप किसी जो कंपनी है या फिर कोई बैंक है, इसका अगर आप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कभी भी देखें तो लिख दिया करें। जैसे आप एनएचपीसी का जानना चाहते हैं तो एनएचपीसी फिर आगे लिख दीजिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, तो जो पहला लिंक मिलेगा वहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएंगे कि कौन इसके सीएमडी है। इसी तरह से कोई भी बैंक हो, कोई भी फर्म हो, आप उसमें ऐसे देख सकते हैं। किस फूड ऑर्डरिंग और डिलीवरी प्लेटफॉर्म ने जंप स्टार्ट 2.0 पहल शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर यहाँ पर रहेगा option B. So food ordering and delivery platform Swiggy launched jump start 2.0 initiative. तो स्विगी ने इस जंप स्टार्ट 2.0 इनिशिएटिव को लॉन्च किया है किस लिए? जो कोविड नाइन्टीन के कारण जो रेस्टोरेंट पार्टनर्स हैं इसके, उनकी रिकवरी करने के लिए, उनका रिवाइवल के लिए। तो ये 2.0 है या 2.0 आप कह सकते हैं। तो इसका जो पहला एडिशन है ये इन्होंने जून 2020 में लॉन्च किया था, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण पचास हज़ार से ज़्यादा जो रेस्टोरेंट पार्टनर्स थे इनके, उनकी इसने सहायता की थी। आपको जानना चाहिए स्विगी, इसका हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है और इसके जो सीईओ हैं ये हैं श्रीहर्ष मजेठी। भारत कजाकिस्तान संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का कौन सा संस्करण काजिंद 21 हाल ही में आयोजित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. So fifth edition of Indo Kazakhstan joint training exercise Kazind 21 was held recently. और ये एडिशन कहाँ पर हुआ है? ट्रेनिंग नोड आयशा बीबी कजाकिस्तान में। साथ ही आपको जानना चाहिए कजाकिस्तान की कैपिटल नूर सुल्तान है और यहाँ की करेंसी है कजाकिस्तानी टेंज। भारत ने व्यावसायिक लेखा प्रशिक्षण के क्षेत्रों में सहयोग करने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So India signed an MOU with Russia to cooperate in the areas of professional accountancy training.
तो देखिए यूनियन कैबिनेट ने एक एमओयू को अप्रूव किया है, किसके बीच में? Institute of Chartered Accountant of India और Institute of Professional Accountants of Russia, इन दोनों के बीच में। तो वही है जो क्वेश्चन हमें आपको बताया है, ये दोनों कंट्री जो है आपस में जो अकाउंटेंसी, प्रोफेशनल अकाउंटेंसी ट्रेनिंग है, professional ethics, technical research, advancement of accounting knowledge, इन सभी क्षेत्रों में जो है एक दूसरे का सहयोग करेंगे। किस देश ने स्वदेश में विकसित multi launch rocket system Fateh one का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? सही आंसर होगा option C. So Pakistan successfully test launched and indigenously developed guided multi launch rocket system Fateh one. तो याद रखिएगा फतेह वन, तो ये किया है पाकिस्तान ने लॉन्च। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is the capital and currency of Libya? Answer is Tripoli and currency is dinar. Who is the current Prime Minister of Singapore? Answer is Lee Hsien Loong. Jim Corbett National Park is located in which state? Answer is Uttarakhand. Hokera Ramsar Wetland is located in which state or union territory? Answer is Jammu and Kashmir. Highest altitude cinema theatre in the world has been opened in which Indian Union territory? Answer is Ladakh and it was inaugurated by Pankaj Tripathi. और आप में से कई एस्पिरेंट ने बिल्कुल सही आंसर दिया है पांचवें क्वेश्चंस का। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। अब जान लेते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स यदि आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। एटलीस्ट वीडियो को लाइक तो आप कर ही सकते हैं। और यदि आप डिसलाइक करते हैं तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बताया करें कमेंट बॉक्स में कि आपको क्या चीज़ पसंद नहीं आई, ताकि हम उसको इम्प्रूव कर सकें। हर एक चीज़ के पीछे कारण रहता है ना, लाइक करते हैं तो इसका कारण है आपको पसंद आया है और आप बताते भी हैं। और यदि आपको डिसलाइक करते हैं तो वो भी आप बताइए हमें कि क्यों आपने डिसलाइक किया है, ठीक है, ताकि हम उसको इम्प्रूव कर सकें, आपके डिसलाइक को लाइक में बदल सकें। चलिए देख लेते हैं। What is the widest river in the world? What is the capital and currency of Congo? Kanjli Ramsar wetland is located in which state? Shahtoot dam is a proposed dam in which country? And the fifth question is Yusuf Khwaja Hamid is the chairman of which generic pharmaceutical company? देखिए फ्रेंड जो फोर्थ क्वेश्चन है ये हाल ही में फरवरी के महीने की बात है, उसमें चर्चा में रहा था क्योंकि भारत इस डैम को बनाने में सहयोग करने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन, इसका तो आप जवाब जरूर दीजिएगा। बाकी सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पांचों के क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर प्रोवाइड कराइएगा। और यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। आज का ये Current Affairs सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.